अगर आपको अपने बॉस से बात करनी है, अपनी कोई बात मनवानी है या किसी से बात करनी है, कोई डिस्कशन करनी है, तो बेस्ट टाइम है शाम को छः बजे से सात बजे का समय। ये कोई मुहूर्त नहीं बता रही मैं आपको, ना ही कोई एस्ट्रोलॉजी की टिप है, ना ही ज्योतिष करना या कुछ भी वास्तु टिप। ये बायोलॉजिकल क्लॉक है। जी हाँ, एक रिसर्च हुई है जिसमें पाया गया है कि इंसान का मूड और शरीर के साइकोलॉजिकल क्लॉक से उसका मूड तय होता है। ब्रिटेन के human science research Daniel Pink और उसकी टीम ने दिन में अलग-अलग समय पर लोगों का मूड बदलने के पैटर्न का अध्ययन किया था। इस शोध के लिए डैनियल की टीम ने सोशल मीडिया का सहारा लिया था और यूजर्स के अलग-अलग टाइम पर किए गए ट्वीट, इंस्टा पोस्ट, फेसबुक या सोशल मीडिया के किसी भी प्लेटफॉर्म पर जो लगभग आठ करोड़ पोस्ट थे उनको एनालाइज किया था। इस विश्लेषण के बाद यह बात निकल कर आई कि शरीर में बायोलॉजिकल क्लॉक की तरह साइकोलॉजिकल क्लॉक भी होती है जो इंसान के मूड को नियंत्रित करती है। इसमें यह भी पता चला कि बायोलॉजिकल क्लॉक अपनी दिनचर्या से ढलती रहती है, जबकि साइकोलॉजिकल क्लॉक से तय होता है कि दिन के अलग-अलग समय पर किसी इंसान का व्यवहार कैसा रहेगा और कैसे बदलेगा। शरीर में होने वाले हार्मोनल बदलाव से साइकोलॉजिकल क्लॉक तय होता है। शोध में कई नतीजे सामने आए जिससे पता चला कि हमारा मूड जो पल-पल बदलता रहता है, इसकी बड़ी वजह समय होता है। शोध में ये भी पाया गया कि सुबह जागने के लिए पाँच से छः बजे का वक्त ठीक रहता है, वहीं नौ से दस बजे तक का जो समय है उसमें इंसान सबसे कम गुस्से में रहता है। तो अब आप जान गए कि अगर आपको किसी से बात करनी है, बात मनवानी है, किसी मुद्दे पर डिस्कशन करनी है, तो आपको उससे किस समय पर बात करनी है।